आज के इस वीडियो में मैं आपको सिंजोर का एक ऐसा महा उपाए बताने जा रही हूँ जिसको करने से आपके हस्बेंड की तिन दुनी रात चौटनी प्रोग्रेस होगी जिन लोगों के हस्बेंड का प्रमोशन नहीं हो रहा है उनके हस्बेंड का प्रमोशन एजली हो जाएगा और साथी साथ बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके पती पतनी में बॉर्णिंग अच्छी नहीं होती या फिर उनको डर होता है third party का तो वो सारी चीज़ें भी खतम हो जाएंगी ये जो उपाय है ये overall husband के लिए है आपके husband आपके favor में हो जाएंगे उनकी health issue, उनकी financial issue सब खतम हो जाएगी और trust me friends आप अपने husband के good luck बन जाएंगी और साथ ही उनके progress होने की वजा बन जाएंगी तो उपाय क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ सबसे पहले आप अपने घर में किसी भी मंडे को या संडे की शाम को एक शिव पारवती और गणेश जी की बड़ी सी फोटो लेकर आईएगा अपने पूजा घर में रखेगा या जिन लोगों के पूजा घर में हैं तो कोई बात नहीं आप रखे फिर मापारवती की फोटो पे आप एक लाल बिंदी लगाईएगा और रोज सुबा नहाने के बाद आप जो है बिंदी के उपर पाच बार मापारवती को सिंदूर लगाईएगा इस मंत्र के साथ पाच बार सिंदूर अपनी माग में लगाईएगा अच्छा मैं आपको एक चीज और बता दूँ सबसे जरूरी चीज कि सिंदूर जो है आपकी शादी का हो तो बहुत ही अच्छा है या आप जानते हैं कि जैसे बहुत लोग वैशनो माता गए या किसी देवी देवता की जगहां पे गए तो वहाँ से सिंदूर लेकर आते हैं तो क्या करते हैं आप अपने सिंदूर में डाल कर उसको सम्हाल कर रखिए ये सारे बहुत ही पावरफुल सिंदूर होते हैं और बहुत से लोग कहते हैं कि उनके शादी का सिंदूर खतम हो गया तो कोई बात नहीं आप किसी भी मंदिर के पास जाएए वहाँ से कुछ सिंदूर लाएए और अपने सिंधूरे में डाल लीजे जिन लोगों के पास सिंधूरा नहीं है वो एक सिंधूरा भी खरीद कर लाएंगे और उसमें किसी भी देवी देवतान का सिंदूर डाल कर रखेंगे और trust me guys, जिस दिन से आप करेंगे, उस दिन से आपको बहुत ही positive change मिलेगा, अपने husband के अंदर और उनकी life के अंदर, ये उपाय husband की उमर तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, साथी साथ उनको life के हर जगहां पे, हर step पे बहुत ही ज़ादा success देता है, I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है, तो like, subscribe जरूर कीजे, और कोई भी question है आपके, तो आप comment box में लिखिए, मैं आपको सरूर respond करूँ, thank you so much.